हलो इस द्रैंक्स मैं मालसे पांडे क्लास 10 मैं इस वीडियो में आपका स्वागत करता हूं अज़ा करता हूं इसके पिछले वाले वीडियो आपने देखा होगा और उसको अच्छे से समझा होगा उसके दिये गए क्वेश्चे उसको सॉल्व दिये होगे आज अब इस वीडियो में लोग पढ़ेंगे fundamental theory of arithmetic अर्थमेटिक का fundamental theorem क्या होता है है jeśli और दिय और किसी with numbers को उसके prime factorization के स्वे रूप में लिखना ही fundamental theory तो आए इसकी definitions की बात कर लेते हैं, इसकी definitions क्या होती है देखे, यह definitions से इसकी, लिखा हुआ, if every composite number can be represented as the product of its prime number ठीक है, इक्जांपल समझते हैं, इसे मालगे जिए कि दे दिया 120 120 का हम प्रायम फैट्राइशन कर सकते हैं 120 के प्रायम फैट्राइशन करें इसके लिए हम 120 का यसे मिकाल लेंगे 30, 215, 35, 551, 2 x 2 x 2 x 3 x 5 यह प्रायम फैट्राइशन अपड़ी है तो बस इसको हम इसके प्रायम फैट्राइशन के रूप में लिख दिये ही Boston कर दिए वहीं इसकासितं हो गया 35 35 को रिपर्जन करना क्या रुप में श्यांगी से 0 है यह हो तो आ सम्राइब्धर होता है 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 ये मति इन memoir से इसकोche good यह इसका यूज कहां कहां होता है अगर आगा तरह है कि इसकी इसकी बात करें आप्लिकेशन आगे हार अप्लिकेशन अभ अप्लिकेशन आफ फंडामेल्डम थूर्म आफ अर्थमेटिक इसका सबसी पहला यूज है एलसियम निकालेंगे Prim Statarian N에서 M-LSM निकाल लेजे दूसरा है एलसियम निकालेंगे तीसरा किसी भी Numbers की Property को प्रूफ करने लिए ढमी साथे हैं Proof the Property of नम्बर नम्बर के property को prove करने की दो अच्छे अब ये last इतिनु से समझ में आ रहा होगा ये last में लिखाए prove the property अपने ये करने का क्या मत्त्व है कई इसको हम समझते है 3 अब क्दिक्षिंक को तर्ट आप्र अबिक्रीशन को समझते हैं जिसे महा ले लिख भी हां कि 4 की पावर यहां तो 4 की पावर यह लिखे है कि इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ चुछ 4 का मुल्टी पे हम यहन टाइम करेंगे यह हुआ 4 का मुल्टी पे किते टाइम करेंगे हम यहन टाइम करेंगे इसका मतलब क्या है 4 into 4 है यह है अब मैं आपसे कोई एक ऐसा नंबर बताईए कोई एक ऐसा नंबर बताईए जिसके पावर मैं 3 रख दूं तो उसको solve करने पर जो नंबर आएगा उसका unit digit 0 होगा जैसे मैंने लिख दिया 5 के पावर 3 है और हम करें solve करो और देखो कि क्या इसके unit digit पे 0 आ रहा है कि इसको solve करें कि क्या होगा 125 क्या इसके unit digit पे 0 आ रहा है कि कि इसके unit digit पे 0 आ रहा है कि कितना हो जब 64 आएगा नहीं आएगा तो अब ओभरा कोश्रस मैं ऐसे का दूं कि प्रूफ कीजिए कि 6 के पावर यहन है और इसको solve करने पर जो number आएगा उसका unit digit पे 0 नहीं आएगा प्रूफ कीजिए कि यह कोई number रहा है और इसको solve करने पर जो number आएगा उसका unit digit पे 0 नहीं आएगा तो कैसे solve करेंगे तो मालीजे इसको solve किए unit digit 0 आएगा नहीं जाएगा कोई और यह ऐसा number इसको solve करने पर unit digit 0 आएगा तो हम इस जापर इसके chain का 10 के power 3 करें कितना हो जाएगा 1000 हुआ unit digit क्या हुआ जीरो 10 हो सकता है 20 हो सकता है 50 हो सकता है और भी कोई number नहीं हो सकता है जिसको solve करने पर unit digit 0 है अभी बाते समय में आपको आ रही हुआ है मतलब कित आखिर में क्यों 10 को 10 के power 3 कर रहा हूं तो इसके unit 0 आ जा रहा है वहीं हम 5 के power 3 कर रहे है तो इसका unit 0 नहीं आ रहा है ऐसा क्यों तो देखिए जब 3 का prime subtraction करेंगे तो 2 into 5 होगा और 5 का करेंगे तो वहले 5 होगा यह माली है 8 है 8 का कर देंगे 64 क्यों क्योंकि इसके भी क्या हो मतलब यह किसी नंबर का हम पावर कर रहे है उसका square यह क्यों कर रहे है और उसका unit 0 आ जा रहा है तो क्यों आ रहा है क्योंकि उसके prime subtraction में 2 और 5 है 2 और 5 है 20 के लाव कोई और भी नंबर है जैसे माली कि 30 होता 30 के पावर क्यूब कर देंगे 30 का prime subtraction क्या होगा क्यों इसके prime subtraction में 2 और 5 आया तभी इसको solve करने पर unit digit में 0 आएगा क्यों आया क्यों कि इसके prime subtraction में 2 और 5 आया इसके prime subtraction में नहीं आया इसके prime subtraction में नहीं आया और इसको आप पावर करते हैं इसको आया क्यों कुछ भी कर देते हैं तो उसमें unit unit 0 आएगा 100% यदि 2 और 5 इसके कोई एक भी नहीं आता है तो नहीं आएगा बात्रों में आदे कब आएगा कब नहीं आएगा इसको आई questions के तुरू समझते हैं question में इसका use कैसे होता है देखिए यह question है कर आया कि so that any numbers of the form 6 के पावर L where L is natural number can never end with digit 0 मतलब यदि कोई number इस form में है 6 के पावर 1 जहां 1 कोई natural number है जो यह लिखा हुआ है यह natural number इसमाल यह मतलब यह वाल है यहां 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 पर कोई नमबर हो सकता है अब कर आया कि यह कोई number 6 के पावर 1 के रूप में लिखा हुआ है तो 100 kg के इसको solve करेंगे तो जो number आएगा उसका unit 0 नहीं आएगा तो आएगे solve करते हैं तो solution का हज़स होगा लिखेंगे we know that if if a number if a number had unit 0 जिरू दिन इस प्राइम फेक्टर है क्या तू और फाइफ तू और फाइफ दोनों का इसकी अलामा और भी नंबर हो सकता है अब आते है कि आप इतना सब लिखें किनो लिखें आप डैप लिशेक्टे हैं बाइफ फेन्डामिल्ड थिर्म आप अर्थमेटिक यह आपको समझने के लिए आसानी के लिए हम लिए लिए यहां देखी नंबर क्या है इसका प्राइम सट्रेशन करेंगी तो क्या होगा 2 into 3 अप 2 into 3 के पावद 1 है तो क्या इसको कई 5 है नहीं इसको solve करने बाद 2 के पावद 1 से भी multiply होगा और यहां से भी multiply होगा जोने हो multiply होगा तो यह क्या कर रहा है इसमें shift क्या दिखरा आपको? So that only 2 and 3 as prime factor चलिए इसमें क्या दिखरा आपको? 2 और 3 दिखरा है 5 का है दिखरा है? नहीं दिखरा है तो लिखेंगे So 5 is not 5 is not a factor आप 6 की पावर जाएंगे यहां कर रहा है चलिए 2 नहीं होना चाहिए 5 factor में 2 नहीं होना चाहिए लिकिन यहां पर क्या है? 5 नहीं है जब 5 नहीं है लिखेंगे हैंस 6 पाव यहं के लिखेंगे हैं 6 पाव यह यहां यह वह question ऐसे solve गी है तो मैं भी समझ नहीं है आया हुगा fundamental theorem क्या होता है और ऐसे questions को में हां solve करते हैं इस पर हम कुछ questions आप को देते हैं अब से इसी बेस्ट questions को solve किजिएगा को तो questions समझ में आया होगा उसी बेस question हमने दिया है इसको आप लोग solve किजिएगा और इस video class में मैं NCRT के book के questions को add कर दे रहाँ जिसको आप देख करके exercise by exercise solve कर लिएगा हम हर topic पे video बना चुके हैं उसी topic से questions आप exercise में मिलेंगे जिसको आप solve किजिएगा तो question देंके solve किजिएगा तब तके लिए बाई बाई झाल झाल